हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारी यूट्यूब चैनल Sudhir Tutorial में। दोस्तों आज हम लोग एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक जो कि हिंदी में यहाँ से कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम हो, चाहे जो कोई एग्जाम हो, उसमें यहाँ से क्वेश्चन हर बार आते रहते हैं। वो टॉपिक है हमारा आज का वाच्य। वाच्य जिसको इंग्लिश में वॉइस कहा जाता है, यहाँ से क्वेश्चन हर एग्जाम में लगभग आते रहते हैं। तो आज हम लोग पढ़ेंगे वाच्य के बारे में। वाच्य क्या होता है, वाच्य के कौन-कौन से प्रकार हैं, इसके बारे में हम लोग विस्तार से पढ़ेंगे। और इसके अगले वीडियो में मैं आपको इस पर जो आधारित प्रश्न हैं, यहाँ से जो प्रश्न आते हैं अभ्यास के लिए, उस अभ्यास प्रश्न को करवाऊंगा। तो चलिए देखते हैं आज का टॉपिक। तो वाच्य क्या होता है? तो वाच्य की परिभाषा जो है हम इस प्रकार से दे सकते हैं, क्रिया के जिस रूप से यह ज्ञात हो कि वाक्य में क्रिया द्वारा बताए गए विषय में कर्ता, कर्म अथवा भाव में से कौन प्रमुख है, उसे वाच्य कहते हैं। अन्य शब्दों में क्या कह सकते हैं, वाच्य क्रिया का वह रूप है जिससे यह ज्ञात होता है कि वाक्य में कर्ता प्रधान है, कर्म प्रधान है अथवा भाव प्रधान है। यानी कि वाक्य में किसकी प्रधानता है, वाच्य से हमें यह ज्ञात होता है कि वाक्य में किसकी प्रधानता है, कर्ता की प्रधानता है कि कर्म की प्रधानता है कि भाव की प्रधानता है। ये हमें क्या बताता है, वाच्य से प्राप्त जानकारी प्राप्त होती है। तो इस परिभाषा के अनुसार वाक्य में क्रिया के लिंग, वचन या तो कर्ता के अनुसार होंगे अथवा कर्म के अनुसार होंगे अथवा भाव के अनुसार होंगे। जो वाच्य होगा उसके अनुसार से क्या होगा, उसके अनुसार से क्रिया के लिंग वचन निर्धारित होंगे। अगर कर्तवाच्य है तो कर्ता के अनुसार निर्धारित होंगे, अगर कर्मवाच्य है तो कर्म के अनुसार निर्धारित होंगे, और अगर भाववाच्य है तो भाव के अनुसार कर्ता यानी कि जो वाक्य है उसमें उसकी क्रिया और लिंग जो होता है वो निर्धारित होता है। चलिए वा-, वाच्य को और हम किस तरह से परिभाषित कर सकते हैं, तो अगला जो परिभाषा है वो इस तरह से हम दे सकते हैं, क्रिया के उस रूपांतरण को जिससे यह ज्ञात होता है कि वाक्य में क्रिया कर्ता के साथ है, कर्म के साथ है अथवा इन दोनों में से किसी के भी साथ ना होकर केवल क्रिया के कार्य व्यापार यानी कि भाव की प्रधानता है। ये कौन बताता है, तो वाच्य बताता है। जैसे यहाँ पे देखिए कुछ उदाहरण दिए गए हैं, अब चलिए उदाहरण से समझते हैं। जैसे लिखा गया है राधा पत्र लिखती है। अब राधा यहाँ पे क्या है, तो स्त्रीलिंग है, पत्र लिखती है तो कौन लिख रहा है, राधा लिख रही है, राधा पत्र लिखती है। तो यहाँ पे इस वाक्य में कौन सा वाच्य होगा? तो इस वाक्य में कर्तवाच्य होगा, क्योंकि प्रधानता किसकी है? राधा की। लिखा किसके द्वारा जा रहा है? तो राधा के द्वारा जा रहा है। तो राधा राधा की प्रधानता है तो राधा के अनुसार क्रिया होगी। किसके अनुसार? राधा के अनुसार। देखिए राधा स्त्रीलिंग है, इसीलिए लिखती लिखती क्रिया है, स्त्रीलिंग है, तो इस वजह से इस वाक्य में कौन सा वाच्य हुआ? तो ये आपका हो जाएगा कर्तवाच्य। अगला देखिए लिखा है, पत्र राधा द्वारा लिखा जाता है। अब यहाँ पे ध्यान देंगे, पत्र राधा द्वारा लिखा जाता है। अब यहाँ प्रधानता किसकी हो गई? तो कर्म की प्रधानता हो गई। पत्र राधा द्वारा लिखा जा रहा है, तो अब देखिए पत्र के अनुसार से क्रिया बनी, पत्र के अनुसार से जो है क्रिया बनी, और कौन सी क्रिया बनी? तो लिखना बना, यानी लिखा जाता है। तो यहाँ पे किसकी प्रधानता हुई? तो कर्म की प्रधानता हुई, जो कि कर्म यहाँ पे कौन सा था? तो पत्र था। तो ये कौन सा वाच्य होगा? तो ये आपका कर्मवाच्य होगा। अगला है तुमसे लिखा नहीं जाता। अब यहाँ पे देखिए भाव की प्रधानता हो गई, यानी कि उससे लिखा नहीं जाता। तो यहाँ पे जो क्रिया बनी वो किसके अनुसार बनी? भाव के अनुसार बनी। तो यहाँ पे कौन सा वाच्य होगा? भाववाच्य। चलिए अब एक एक को विस्तार से पूरा पढ़ते हैं कि कर्तवाच्य क्या होता है, उसमें उसको हम कैसे परिभाषित कर सकते हैं। चलिए देखते हैं आगे। कर्तवाच्य, तो जब वाक्य की क्रिया के लिंग वचन और पुरुष कर्ता के लिंग वचन और पुरुष के अनुसार हो तो कर्तवाच्य कहला कहलाता है वो, ठीक। यानी कि जब वाक्य में क्रिया के लिंग वचन और पुरुष कर्ता के अनुसार होंगे तो वहाँ पे कौन सा वाच्य होगा? तो कर्तवाच्य होगा। दूसरी परिभाषा हम दे सकते हैं, क्रिया के जिस रूप में कर्ता प्रधान हो उसे कर्तवाच्य कहते हैं। इसमें लिंग एवं वचन प्रायः कर्ता के अनुसार होते हैं। जैसे देखिए, रमेश केला खाता है, केला कौन खाता है? तो रमेश खाता है। अब यहाँ रमेश के अनुसार से क्रिया बनी है, खाता है। दिनेश पुस्तक पढ़ता है, तो पुस्तक कौन पढ़ा? दिनेश पढ़ा है, तो दिनेश के अनुसार से क्रिया बनी, पढ़ता है। अगर यहीं पर मान लिया गीता होता तब क्या हो जाता? गीता पुस्तक पढ़ती है तब होता, तब यहाँ पे गीता के अनुसार से क्रिया बना, तो यहाँ पे कौन सा वाच्य हुआ आपका? कर्तवाच्य हुआ। तो दोस्तों ये था कर्तवाच्य। चलिए अब आगे देखते हैं कर्मवाच्य के बारे में। तो कर्मवाच्य की परिभाषा क्या होगी? तो जब वाक्य की क्रिया के लिंग वचन और पुरुष कर्म के लिंग वचन और पुरुष के अनुसार हो तो कर्मवाच्य कहलाता है। दूसरी परिभाषा कैसे दे सकते हैं? तो क्रिया के उस रूपांतर को कर्मवाच्य कहते हैं जिससे यह ज्ञात हो कि वाक्य में कर्ता की प्रमुखता ना होकर कर्म की प्रमुखता है। ठीक, दूसरे शब्दों में यानी सरल शब्दों में इसे कैसे समझ सकते हैं? तो क्रिया के जिस रूप में कर्म प्रधान हो, किसकी प्रधानता हो? कर्म की प्रधानता हो, तो उसे कर्मवाच्य कहते हैं।
जहाँ क्रिया का संबंध सीधा कर्म से हो तथा क्रिया का लिंग वचन कर्म के अनुसार हो, उसे कर्मवाच्य कहते हैं। जैसे देखिए यहाँ पे लिखा गया है, मीरा ने दूध पिया। अब देखिए दूध पिया, तो दूध के अनुसार पे यहाँ पे क्रिया बनी है, दूध पिया। पत्र लिखा, तो पत्र के अनुसार से यहाँ पे क्रिया बनी है लिखा। ठीक, तो यहाँ पे कौन सा वाच्य हो गया? कर्मवाच्य हो गया। मीरा ने दूध पिया, मीरा ने पत्र लिखा, तो यहाँ पे किसकी प्रधानता हुई? कर्म की प्रधानता हुई, इसलिए यहाँ पे कौन सा वाच्य हुआ? कर्म वाच्य हुआ। इसको और भी इसमें उदाहरण आपको बताए जा सकते हैं। जैसे देखिए राम, राम ने पत्र लिखा, या कह सकते हैं राम ने खेल खेला, ठीक, या फिर और क्या बता सकते हैं हम, राम के द्वारा पुस्तक पढ़ी गई। ठीक, तो यहाँ पे कर्मवाच्य की प्रधानता होगी। द्वारा शब्द आए तब भी आप कर्मवाच्य आंसर करेंगे। जैसे सीता के द्वारा गीत गाया गया, तो यहाँ पे कौन सा वाच्य होगा आपका? कर्मवाच्य होगा। तो ये था कर्मवाच्य का उदाहरण। अब आगे है अगला भाववाच्य। भाववाच्य क्या होता है? जब वाक्य की क्रिया के लिंग वचन और पुरुष, कर्ता अथवा कर्म के लिंग वचन और पुरुष के अनुसार ना होकर एक वचन पुल्लिंग तथा अन्य पुरुष हो तो भाववाच्य कहलाता है। अन्य शब्दों में क्या परिभाषा दे सकते हैं? तो ये परिभाषा दिया जा सकता है, क्रिया के जिस रूप में ना तो कर्ता की प्रधानता हो ना कर्म की प्रधानता हो, बल्कि किसकी प्रधानता हो? भाव की प्रधानता हो। तो वहाँ पे कौन सा वाच्य होगा? भाववाच्य होगा। अब देखिए इसमें ध्यान देने वाली बात क्या है, तो इसमें ध्यान देने वाली बात यह, यह है, इसमें जो होता है क्रिया अकर्मक होती है, इसमें अकर्मक क्रियाओं का प्रयोग किया जाता है और साथ ही प्रायः अधिकतर जो देखा गया है वो निषेधार्थक वाक्य ही भाववाच्य में प्रयुक्त होते हैं। जैसे देखिए मोहन से टहला भी नहीं जाता, ये निषेधात्मक वाक्य है। मोहन से टहला भी नहीं जाता, जो भाववाच्य होता है लगभग इसमें ऐसे ही आपको उदाहरण देखने को मिलते हैं। जैसे मुझसे उठा नहीं जाता, मुझसे खाया नहीं जाता, राम से चला नहीं जाता, ठीक, धूप में चला नहीं जाता, उससे दौड़ा नहीं जाता, ये सभी जो उदाहरण है ये भाववाच्य के उदाहरण है। किसके उदाहरण है? भाववाच्य के उदाहरण है। और जैसा कि आपको पहले भी मैंने बताया कि इसमें ना तो कर्म कर्ता की प्रधानता होती है, ना ही कर्म की प्रधानता होती है, बल्कि किसकी प्रधानता होती है? तो भाव की प्रधानता होती है। अब देखिए आगे इसमें है ध्यान रखने योग्य बातें जो हैं भाववाच्य में ये है, भाववाच्य का प्रयोग विवशता असमर्थता व्यक्त करने के लिए होता है। जैसे देखिए मोहन से टहला भी नहीं जाता, अब यहाँ पे उस मोहन की विवशता बताई जा रही है कि उससे टहला नहीं जाता है। अगला है भाववाच्य में प्रायः अकर्मक क्रिया होती है।
यानी कि क्रिया कैसी होगी भाववाच्य में? अकर्मक होगी। क्रिया दो प्रकार की होती है, कौन कौन सी? सकर्मक और अकर्मक। लेकिन जो यहाँ पे क्रिया प्रयोग होगी भाववाच्य में वो कैसी होगी? अकर्मक क्रिया का प्रयोग होगा। और भाववाच्य में क्रिया सदैव अन्य पुरुष पुल्लिंग और एक वचन में होती है। कैसी होती है? तो अन्य पुरुष पुल्लिंग और एक वचन में होती है। तो दोस्तों ये रहा आज का वीडियो वाच्य। अगले वीडियो में हम वाच्य से संबंधित जो महत्वपूर्ण क्वेश्चन एग्जामों में आते हैं, आए हुए हैं, उस पर अभ्यास कार्य होगा। तो दोस्तों इसी तरह से अन्य महत्वपूर्ण टॉपिक्स को पढ़ने के लिए, अन्य सब्जेक्ट से भी रिलेटेड टॉपिक को पढ़ने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल से जुड़े रहिए, बेल आइकन को दबा लीजिए जिससे आपको नोटिफिकेशन प्राप्त होता रहे। और इसी तरह से आप प्यार बनाए रखिए। धन्यवाद।